इस्रेल और हमास युद में इस्रेल पर कई तरह क्या रूप लगे हैं का तो ये भी जा रहा है कि इस्रेल ने इस युद में मारे गए अपने सैनिकों के सही आकड़े जारी नहीं किये एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इस्रेल ने जितने सैनिकों के मानने की बात बानी है उसते दस गुना ज्यादा फौजियों की मौत हुई है हथियारों के मामले में इस्रेल को दुनिया का एक बहुत ताकतवर मुल्क माना जाता है इस्रेल का एरो एर डिफेंस इतना ताकतवर है कि इस्रेल दावा करता है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी कोई मिसाइल इस्रेल की तरफ लाँच होती है तो मिसाइल लाँच होते ही इस्रेल का एर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हो जाता है जब तक इस्राइल अपनी एरफोर्स के माध्यम से घाजा पटी पर बंबाडिंग करता रहा तब तक इस्राइल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का अंक डाल लगबग इस्तिर रहा लेकिन जैसे ही इस्राइल ने अपना क्राउंड ओपरेशन शुरू किया इस्राइल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गई लेकिन अब जो समचार फिलिस्तीन के अखबार चाप रहे है उससे असा लग रहा है कि इस्राइल की सेना और इस्राइल की सैरकार इस्राइल के सैनिकों की मौत के आंख्यों को छोपा रही है फिलिस्तीन क्रोनिकल नाम के एक अखबार ने इस्रेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इस्रेल के सैनिक अबरस्तान यानि वो जगह जहां पर इस्रेल के सैनिकों को दफन किया जाता है उस जगह के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूज का एक इंटरव्यू छपा है इस इंटर्व्यू में इस्रेल की मिलिटरी सिमिट्री के डिरेक्टर डेविड बॉर्नर ने कहा है कि इस्रेल के अंदर हर घंटे एक इस्रेली सैनिक का शब कबरिस्तान में दफन होने के लिए आ रहा है इस इंटर्वियो को फिलिस्तीन के अरब देशों के अकबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इसरेल के सैनिकों की मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज्यादा है जेरूसलम के पश्चिमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहाँ पर इसरेल की सेना में काम करने वाले सैनिकों को दफनाया जाता है मिडल एस्ट मॉनिटर नाम की एक और न्यूज वेबसाइट में इस कब्रस्तान के डिरेक्टर डेविट ओरेन का बयान छपा है पिछले 48 गंटे में 50 इसरेली सैनिकों को दफनाया गया है यह चौका देने वाली बात है क्योंकि इसरेल ने दावा किया है कि 7 अक्टूबर से अब तक इसरेल के करीब 400 सैनिक मारे गये हैं इनमें से करीब 80 सैनिक घाजा के ग्राउंड ओपरेशन में मारे गये हैं करीब 10 सैनिक लेबनन के बॉर्डर पर हेजबुला से लड़ते हुए मारे गये हैं और 300 से जादा सैनिक 7 अक्टूबर और उसके बाद एक हफ़ते तक इसरेल के अंदर हमास के आतंकवादियों से सीधे लड़ते हुए मारे गये हैं लेकिन फिलिस्तीन के अकवारों का दावा है कि ग्राउंड ओपरेशन में इसरेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या आधिकारिक आंख्णों से कहीं ज़्यादा है अगर इसरेल के मिलिटरी सिमिटरी यानि सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर डेविड वारेन के आख्णों को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसरेल के ग्राउंड ओपरिशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे होते हैं अगर इसरेल के सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक ग्राउंड ओपरिशन से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला ये दावा करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हेजबुल्ला के 80 लड़ाके मारे गए है जबकि इसरेल के गरीब 10 सैनिक मारे गए है जबकि हेजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सरवुच नेता खामनेई भी ये बयान जारी कर चुके है इसरेल के ज्यादा सैनिक मारे गए है लेकिन इस्रेयल आंकडों को छुपा रहा है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि क्या वाकई में इस्रेयल की सेना अपने मारे गए सैनिकों के आंकडों को छुपा रही है इस्रेयल की सेना प्रोपेगंडा वार में हमेशा सबसे आगे रहती है और आज भी इस्रेयल और हमास के युद में अगर देखा जाये तो हमास के पक्ष में बात करने वाले गाजा पट्टी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है। इस्रेयल की सेना अपनी पकड को मजबूत कर रही है। और जहां तक इस्रेयल के सैनिकों के मारे जाने की संचा का सवाल है तो यहां एक और बात जाननी जरूरी है कि इस्रेयल के डिफेंस फोर्स खुद को एक सुपीरियर आर्मी यानि सर्वश्रिष्ट सेना की दरफ और ऐसे में वो कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने सैनिकों की मौत के ऐसे आंकड़े पेश करें जो दुश्मनों के मुकाबले ज्यादा हो। लेकिन यहां पर नोट करने वाली बात ये भी है कि इस्रेयल की के सैने नीती है कि वो हमेशा दुश्मन के दस गुना आदमी ज्य यानि घाजा में एक बहुत बड़ा नरसंगार हो रहा है लेकिन उसके बाद भी अमेरिका के नैशनल सेक्योर्टी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन किर्वी ने पत्रकारों के सामने एक प्रेस कॉन्फरेंस में ये कहा है कि घाजा पट्टी में कोई नरसंगार नहीं हो रहा ह ये पूरा बयान आपको सुनाएंगे और इसके आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे जॉर्डन भी घाजा पट्टी के जखनों पर नमक छिड़क रहा है लेकिन सबसे पहले अमेरिका के उस पाखंड के बारे में बताना जरूरी है जो बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है योक्रेन और रूस के योत में जब पुतिन की मिसाइल योक्रेन पर कहर बनकर टूट रही थी और करीब एक हजार योक्रेनी बच्चे हताहत हुए थे तब अमेरिका ने ये कहना शुरू कर दिया था कि पुतिन नरसंगार कर रहे हैं लेकिन घाजा पट्टी के अंदर हजारों मौथों के बाद भी अमेरिका इसे नरसंगार नहीं मान रहा है ये अमेरिका के दोहरे मापदंडों का बुक टेक्स्ट एक्जाम्पल है मालेशिया के प्रधान मंत्री अनवर इब्राहिम ने कहा है कि योकरेन की घटनाओं को नरसंगार मानना और घाजा पट्टी की मौतों को नजर अंदास करना वैश्विक पाखंड है दूसरी तरफ अगर देखा जाये तो अब तक घाजा पट्टी के अंदर 30,000 से ज़ादा लोग घाल है और घाजा पट्टी के अस्पतालों की हालत क्या है ये पूरी दुनिया को नजर आ रही है जॉर्डन ने घाजा पट्टी के गाल लोगों के लिए एजिप्ट के अंदर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है किंग अब्दुल्ला के बेटे खुद इस अस्पताल के निगरानी करने के लिए गए लेकिन आपको जान कर हरानी होगी कि इस फील्ड हॉस्पिटल में मातर 40 बेड है जबकि घाजा के अंदर 30,000 से ज़्यादा लोग गायल है और इन हालातों में एक फील्ड हॉस्पिटल में मातर 40 बेड का इंतजाम लोगों के साथ एक प्रूर मजाक है इसराइल अपनी टेक्निकल सोपेरियरिटी की वज़े से अजिया है पिछले हफते इसराइल ने हमास की ताकत को इस कदर निस्तो नाबूद किया था कि पिछले हफते 72 घंटे में इसराइल की राजधानी तेल अवीब पर एक भी मिसाइल अटेक नहीं हुआ था और जब सो मुआर को तेल अवीब पर एक मिसाइल अटेक हुआ तो जहां से मिसाइल अटेक हुआ उस रॉकेट लॉंचर को भी गाज़ा के अंदर जाकर इस्रेल ने दबा कर दिया ये इस्रेल की ताकत है हमास की प्रवक्ता अबू उबैदा की माने तो हमास के लड़ाकों ने इस्रेल के 350 से ज्यादा बकतर बंद गाडियां और टैंकोग ओड़ा दिये हैं हमास का दावा तो ये है कि इस्रेल के 150 मरकाबा टैंक उड़ा दिये गए है हमास तस्वीरे भी जारी कर चुका है लेकिन फिर भी हमास की पकड़ घाजा से इसलिए धीली पड़ चुकी है क्योंकि हमास के बड़े-बड़े हेड़कौर्टर पर इसरेल ने टैंक चढ़ा दिये हैं इसरेल ही नहीं अलशिफा अस्पताल में काम कर चुके डॉक्टर भी ये मानते हैं कि अलशिफा में हमास का हेड़कौर्टर हो सकता है टाइम फ इसरेल अकबार ने ये दावा किया है कि फ्रांस 24 नामके एक न्यूस चैनल पर एक बितन के डॉक्टर ने इंटरव्यो दिया है घाजा के अलशिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर का दावा है कि अलशिफा अस्पताल में कई ऐसी जगहें थी जहां पर उसे जाने के लिए मना किया गया था ये कहा गया था अगर वो वहाँ प्रतिबंधित क्षित्र में जाएगा तो उसे गोली लग सकती है Times of Israel ने दावा किया है कि Al-Sifa Aspetal के अंदर हमास का head water होने का दावा करने वाले British doctor ने अपना नाम नहीं बताया है क्योंकि उसे डर है कि ऐसा करने पर हमास के अंदर वहाजूद उसके सहयूगियों को हमास मार सकता है अ अल शिफा अस्पताल में काम करनेवाले इस बीटिश डॉक्टर में आगे कहा सावधान के जाने की वज़़ से मैं गालजा के अल शिफा अश्पताल की प्रतिबंधित चत्रों से दूर रहा लेकिन मैंने कुछ संदिक से नजर आने वाले ऐसी लोगों को अस्पताल में हर समय अंदर और बाहर जाते देखा था जो चिकित सा कर भी नहीं थे ये लोग अस्पताल के बेस्मेंट के अंदर जाते थे लेकिन मैंने को अधार बनाते हुए एक पर फिर कहा है कि इस इंटर्व्यू से साबिक होता है कि अल्शिफा अस्पताल का इस्तिमाल हमास के आतनक्वादियों के द्वारा हेड़ पॉर्टर की दरख किया जा रहा था